अस्सलाम वालेकुम, welcome to our channel W A mentor. मैं हूं आपका टीचर वसीम अब्बास। आज मैं आप लोगों के लिए क्लास 10 physics का चैप्टर नंबर 10 का एक और लेक्चर लेके आया हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का लेक्चर है Simple Harmonic Motion, उसकी डेफिनेशन हम पढ़ेंगे, फीचर्स और कुछ डेफिनेशंस हैं, हमने इनको डिस्कस करना है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि Simple Harmonic Motion क्या होती है। आपने पिछले कुछ लेक्चर्स में भी इसके बारे में डिटेल पढ़ी है। मास स्प्रिंग सिस्टम के बारे में पढ़ा, बॉल एंड बाउल सिस्टम के बारे में पढ़ा और पेंडुलम के बारे में पढ़ा। Simple Harmonic Motion जो बुक के मुताबिक डेफिनेशन है वो ये है, simple harmonic motion occurs when a net force act on a body is directly proportional to the displacement from the mean position. Means जब भी आप किसी बॉडी पर नेट फोर्स लगाते हैं और वो बॉडी Simple Harmonic Motion करती है और वो वाइब्रेटरी मोशन करती है तो उसकी जो नेट फोर्स होगी वो उसके डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। मींस जब आप किसी बॉडी पर नेट फोर्स लगाते हैं, हम पेंडुलम की एग्जांपल ले लेते हैं कि जब आप उसको दरमियान से फोर्स लगाकर एक्सट्रीम पोजीशन पे लेके जाएंगे तो जितनी आप फोर्स ज़्यादा लगाएंगे डिस्प्लेसमेंट उतना ज़्यादा कवर होगा। आप फोर्स कम लगाएंगे डिस्प्लेसमेंट कम होगा। मीन्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फोर्स डिस्प्लेसमेंट के। इसके अलावा डेफिनेशन में एक और बात लिखी है, force is always directed toward the mean position. Means जो फोर्स होगी लगाई जाने वाली उसकी डायरेक्शन हमेशा मीन पोजीशन की तरफ होगी। डेफिनेशन में इतनी डिटेल लिखी हुई है। इसके अलावा इसके चार फीचर्स हैं जो कि हम लोगों ने डिटेल से पढ़ने हैं। चार फीचर्स जो बुक में दिए हुए हैं उसमें पहला फीचर ये है, जो बॉडी Simple Harmonic Motion करती है वो हमेशा एक फिक्स पोजीशन के गिर्द मूव करेगी, जैसा कि आप लोगों ने पहली तीन एग्जाम्पल्स में भी देखा था। मास स्प्रिंग सिस्टम भी एक फिक्स पोजीशन के गिर्द मूव कर रहा था और बॉल एंड बाउल सिस्टम भी, उसके बाद पेंडुलम भी। ये इसका फर्स्ट फीचर लिखा हुआ है बुक में। सेकंड जो इसका फीचर है वो ये है कि जो इसका एक्सेलरेशन होगा ना बॉडी का, जो भी बॉडी Simple Harmonic Motion करेगी उसका जो एक्सेलरेशन है उसकी डायरेक्शन हमेशा मीन पोजीशन की तरफ होगी। ये सेकंड पॉइंट है। तीसरा पॉइंट ये है कि एक्सेलरेशन जो है वो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मीन्स जैसे डिस्प्लेसमेंट की क्वांटिटी होती है उसी तरह से एक्सेलरेशन भी होगा। फॉर एग्जांपल दरमियान में मीन पोजीशन पर डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है तो एक्सेलरेशन भी ज़ीरो होगा, और एक्सट्रीम पोजीशन पर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है तो एक्सेलरेशन भी मैक्सिमम होगा। जो फोर्थ पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट ये है कि वेलोसिटी बॉडी की इस तरह मूव करता है पेंडुलम, जो कि Simple Harmonic Motion की एग्जांपल है। उसकी जो वेलोसिटी है वो मीन पोजीशन पर मैक्सिमम होती है और एक्सट्रीम पोजीशन पर जाकर मिनिमम हो जाती है। इस तरह चार फीचर्स आप लोगों को बुक में बताए गए हैं Simple Harmonic Motion के। इसके बाद कुछ डेफिनेशंस हैं वो हमने डिस्कस करनी है। Vibration क्या होता है, time period, frequency, amplitude. सबसे पहले तो vibration के बारे में बता दूं। मैं आपको मिसाल देता हूं कि हम लोगों ने पेंडुलम की एग्जांपल ली थी और बॉडी मूव करती है। पेंडुलम इस तरह मूव करता है।
अब अगर देखा जाए तो जो पेंडुलम है हमारा, पेंडुलम अगर इस तरह मूव कर रहा है, ये उसकी मीन पोजीशन है दरमियान में, और वो अगर इस तरह मूव करेगा, आप उसे मीन पोजीशन से ले जाते हैं एक्सट्रीम पोजीशन तक। यहाँ से अगर आप छोड़ें तो बॉडी यूँ मूव करेगी। अब एक्सट्रीम पोजीशन से अगर वो बॉडी स्टार्ट अगर आप उसका लें तो बॉडी यहाँ पर जाके दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन पे जाती है और वापस इस जगह पे आती है। तो जो वो इस जगह से दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन पे गई और जो वापस आई, ये जो इसने डिस्टेंस कवर किया है ना, ये इसने एक vibration की है। इसी तरह अगर उसको यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे तो उसकी vibration किस तरह होगी, ये एक vibration है। अगर दरमियान से स्टार्ट करेंगे तो ये हाफ हो गई, इस तरफ भी जाएगी, वापस आके एक हो गई। फॉर एग्जाम्पल एक vibration, दो vibration, तीन vibration. और अगर आप स्टार्ट करते हैं इस तरफ से, एक vibration, दो vibration, और अगर दरमियान से स्टार्ट करते हैं तो ये एक vibration हो गई। इस तरफ को मूव करेंगे तो ये एक vibration. आपने पूरा एक राउंड ट्रिप मुकम्मल करना है। उसने बुक में एग्जाम्पल के तौर पे जो वर्ड यूज़ किया है वो राउंड ट्रिप भी कहा है, vibration भी कहा है, ऑसिलेशन भी कहा है। ये सब जो वर्ड्स हैं vibration के लिए ही यूज़ होते हैं। सेकंड डेफिनेशन है Time Period की। Time Period बहुत ही सिंपल है। जो vibration मैंने आपको बताई, उस vibration के दौरान जितना टाइम लगेगा ना, उसे आप कहते हैं time period. For example pendulum move करता है, एक vibration उसकी मुकम्मल होती है वन सेकेंड में, तो आप कहेंगे time period of pendulum is one second. और अगर उसकी ये vibration 0.5 सेकंड में कंप्लीट होती है तो उसका time period 0.5 सेकंड होगा। Means time period, time period is the time for the one vibration. इसको कैपिटल टी से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसके बाद है frequency. Frequency is the reciprocal of the time period. इसके अलावा frequency के लिए जो डेफिनेशन बुक में लिखी हुई है वो लिखी हुई है एक सेकंड में होने वाली number of vibrations. For example pendulum move कर रहा है, हम सिर्फ एक सेकंड की बात करते हैं और एक सेकंड में पेंडुलम मूव करता है दो दफ़ा, तो उसकी frequency होगी टू हर्ट्ज। हर्ट्ज को आप एच जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, ये frequency का यूनिट होता है। One hertz is equal to one per second, means S raise to the power minus one. इसका मतलब है frequency क्या हुई, एक सेकंड में होने वाली नंबर ऑफ वाइब्रेशंस। अगर एक बॉडी बहुत स्पीड से मूव करती है, अगर आप बात करें मैसिव रिंग सिस्टम की, और मैसिव रिंग सिस्टम इस तरह बहुत स्पीड से मूव कर रहा है और वो एक सेकंड में दस दफ़ा इस तरह मूव करता है, उसकी vibration दस है तो उसकी frequency टेन हर्ट्ज होगी। ठीक है, मीन्स जो Time Period है वो एक vibration का टाइम है और जो frequency है वो एक सेकंड में होने वाली नंबर ऑफ वाइब्रेशंस है। ठीक हो गया। बुक में इसकी उसने जो फॉर्मूला लिखा हुआ है वो इस तरह लिखा हुआ है, F is equal to one over T, means आप T is equal to one over F भी लिख सकते हैं। इसका मतलब है कि Time Period और frequency एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स होते हैं। उसके बाद लास्ट है amplitude. Amplitude क्या होता है? Amplitude होता है मीन पोजीशन से लेकर एक्सट्रीम पोजीशन तक का फासला। अगर आप पेंडुलम को दरमियान से मूव करके उसकी मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन तक ले आते हैं तो वो उसका होगा amplitude. ठीक है, यहाँ तक इसकी ये इंपॉर्टेंट कुछ डेफिनेशंस हैं, कंप्लीट हो जाती हैं। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है Damped oscillations. Damped oscillation हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, शॉर्ट में भी आता है नॉर्मली और लॉन्ग में भी आता है। अब इसको आप देखें, इसकी मैंने डायग्राम बनाई हुई है। Damped oscillation होता क्या है पहले मैं आपको इसका बता दूं। अगर आप एग्जांपल लें, एक बॉडी एक स्प्रिंग है और एक स्प्रिंग को मैं इस तरह मूव करता हूँ और उस स्प्रिंग उसके बाद vibration करने लग जाता है। और अगर हमारे पास एक आइडियल सिस्टम हो ना, आइडियल सिस्टम, आइडियल सिस्टम कहते हैं उसे जिसमें कोई रेजिस्टिव फोर्स ना हो। रेजिस्टिव फोर्स वो फोर्स होती है जो कि किसी चीज़ की मोशन को अपोज करती है और उस चीज़ की मोशन को रोकती है, मतलब उसे मूव नहीं होने देगी। आप देखेंगे कि अगर आप स्प्रिंग को इस तरह मूव करें और वो मूव करता करता आहिस्ता स्लो हो जाएगा। अगर हमारे पास आइडियल कंडीशन हो ना, मतलब मीन्स फ्रिक्शन ज़ीरो हो जाए, तो फ्रिक्शन ज़ीरो होगी तो वो मूव करता रहेगा, वो कभी भी नहीं रुकेगा। लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता। आइडियल सिस्टम हम लोग नॉर्मली इसको क्रिएट नहीं कर सकते। तो हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली अगर आप देखते हैं तो स्प्रिंग को आप मूव करके छोड़ेंगे तो वो मूव करता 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 रुक जाएगा। ऐसा क्यों होता है? Due to some resistive force, उसकी मैकेनिकल एनर्जी आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है। जैसे एयर फ्रिक्शन है, उसको तो आप कम नहीं कर सकते, आप उसको छोड़ेंगे वो मूव करता करता आहिस्ता आहिस्ता कम होता होता कम हो जाएगा बहुत ज़्यादा। पहले अगर उसका amplitude इतना ज़्यादा है तो वो मूव करता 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 आहिस्ता आहिस्ता स्लो होगा, स्लो होते होते वो काफ़ी कम हो जाएगा। इसे हम कहते हैं कि जो उसकी ऑसिलेशन थी ना, जो उसकी vibration थी, वो आहिस्ता आहिस्ता डैम्ड हो गई है, मीन्स थोड़ी कम हो गई है। ये डेफिनेशन उन्होंने बुक में बताई हुई है। इसकी एग्जांपल उसने बड़ी अच्छी दी हुई है, डायग्राम से भी उसने शो किया, मैं आपको डायग्राम समझाता हूँ। जब आप किसी चीज़ को मूव करते हैं ना, लेट से आप स्प्रिंग को आपने मूव किया, तो उसका अगर आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखें ना, तो उसके जो amplitude बनता है उसका, वो amplitude को वो शो करते हैं इस डायग्राम के ज़रिए। देखें, सबसे पहले उसने कितनी बड़ी वेव बनाई हुई है और वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है। जैसे वो स्प्रिंग मूव करता है उस स्पीड में, शुरू में काफ़ी स्पीड से मूव करता है, आहिस्ता आहिस्ता वो स्लो हो जाता है। इसी तरह से उसका amplitude जब कम हो जाएगा तो उसकी वेव मोशन भी थोड़ी कम हो जाएगी। इसको ग्राफिकली आप इस तरह शो करते हैं। देखिए उसने लिखा हुआ है डिक्रीजिंग amplitude, ये डायग्राम बुक में दी गई है। डिक्रीजिंग amplitude का मतलब है कि पहले उसका amplitude ज़्यादा था और वक्त के साथ साथ कम हो रहा है, मीन्स डैम्प हो रहा है। ठीक है, इसी तरह से लिखा हुआ है कि टाइम जैसे जैसे गुजरता जाएगा उसी तरह से उसकी मोशन डैम्ड हो जाएगी।
फिर नीचे लिखा हुआ है enveloping of the damping, means जैसे जैसे आप वक्त गुजरेगा रेजिस्टिव फोर्स बढ़ेगी और उसकी मोशन जो ऑसिलेशन है वो डैम्ड हो जाएगी। यहाँ पे लिखा हुआ है उसने डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट जो है उसका उसने Amplitude शो किया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ तक तो इसकी एक्सप्लेनेशन भी मैंने आपको बताई है और इसकी डेफिनेशन भी इसकी बुक में लिखी हुई है। अब इसका एक एग्जांपल दी हुई है बड़ी इंपॉर्टेंट, शॉक एब्जॉर्बर की। नॉर्मली गाड़ियों में, बाइक्स में और कार्स वगैरह में शॉक एब्जॉर्बर इस्तेमाल होते हैं। शॉक एब्जॉर्बर्स का काम होता है कि अगर गाड़ी आप लोगों की जो व्हीकल है वो मूव कर रही है और वो किसी ऐसे रास्ते से गुजरी है जो रास्ता ठीक नहीं है, तो गाड़ी में अगर कोई शॉक लगता है गाड़ी को तो गाड़ी को नुकसान पहुंचता नहीं है, ना ही आपको को फील होता है, क्योंकि उसके अंदर शॉक एब्जॉर्बर्स लगे होते हैं जो कि उसके शॉक्स को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। वहाँ पर हमारी इस टॉपिक की Damped Oscillation की एप्लीकेशन है। शॉक एब्जॉर्बर्स अंदर से कुछ इस तरह के होते हैं। इसका जो अपर पिस्टन होता है वो होता है आपका कार के फ्रेम के साथ अटैच होता है, और जो इसका लोअर पिस्टन होता है वो कार के एक्सल के साथ अटैच होता है, मीन्स उसके जो उसका व्हील होता है उसके अंदर जो एक्सल होता है उसके साथ अटैच होता है। ऊपर इसके अंदर कुछ लिक्विड भी होता है पिस्टन, उसके अलावा हमारे पास पिस्टन है। इसके अलावा ये हमारा पूरा शॉक एब्जॉर्बर्स का इंटरनल स्ट्रक्चर है। जब भी गाड़ी किसी बम्प से गुजरेगी, किसी ऐसे रास्ते से, ख़राब रास्ते से गुजरेगी, तो उसका पहले व्हील वहाँ से गुजरेगा। अगर उसका व्हील गुजरता है तो वो पहले यहाँ पे एब्जॉर्ब आएगा उसका, ठीक है, यहाँ से वो स्टार्ट करेगा। शॉक जब उसके यहाँ पे आएगा तो वो शॉक यहाँ से एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करेगा, वो यहाँ पे मूव करेगा। इसके अलावा ऊपर जो लिक्विड है वो लिक्विड उस पिस्टन को मूव करेगा, वो पिस्टन उसके बाद आगे कार के फ्रेम को जाके टच करेगा। अब कार के जब फ्रेम को टच करेगा तो देखें, अब आप इसको मूवमेंट ज़रा देखिएगा। जब ये इसने कार के साथ जो एक्सल है अटैच, वो जब उसके पिस्टन के अंदर जो लिक्विड है उसको प्रेशर अप्लाई कर रहा है उस पर, वो प्रेशर आगे पिस्टन पे अप्लाई कर रहा है, वो जैसे आगे अप्लाई करता जाएगा उसका जो Amplitude है ना वो थोड़ा कम होता जाएगा। जैसा कि इस डायग्राम में आपको बताया गया था कि स्टार्ट में उसका काफ़ी ज़्यादा Amplitude होगा लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगा। तो जो शॉक से ये ऊपर जाएगा और फिर नीचे मूव करेगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे मूव करेगा। मीन्स जब इसके अंदर कोई शॉक गाड़ी को लगता है तो इसका जो पिस्टन है वो इस तरह मूव करेगा। पहले वो काफ़ी ज़्यादा इस तरह मूव करेगा लेकिन वक्त के साथ साथ वो थोड़ा कम हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर जो ऑसिलेशन प्रोड्यूस हुई थी वो वक्त के साथ साथ डैम्ड हो जाती है। ये सारी एप्लीकेशन हमारी इसके अंदर बताई गई है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का अपडेट आप तक पहुँच सके। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।